तो चलिए अभी हम लाइव हैं एंड फटाफट से आज हम डिस्कस करेंगे कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग बहुत कम समय बचा हमारे पास, तो पाँच से छः दिनों में हम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को कैसे रिवाइज़ करें और कब हमें फाइनेंशियल रिपोर्टिंग रिवीजन स्टार्ट कौन से डे से कर देना चाहिए। साथ ही साथ हम SFM के बारे में भी बात करेंगे और मैराथन सेशन के बारे बारे में बात करेंगे कि किस प्रकार हम ओवरऑल रिवाइज़ करें कि ऑब्वियसली फाइनेंशियल रिपोर्टिंग और SFM ये दोनों ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हमारे लिए पूरा मतलब पूरा चांसेस रहता है कि हम इसमें अच्छा स्कोर करें। एटलीस्ट एग्जाम्पशन तो हम लाए और वो आ भी जाएगा आपका, एटलीस्ट मिनिमम एग्जाम्पशन तो लाना ही है। और हम टारगेट करेंगे कि सेवेंटी प्लस हम स्कोर करें दोनों फाइनेंशियल रिपोर्टिंग और SFM में। और इससे क्या होगा, आपका ओवरऑल एग्रीगेट में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना। ऑडिट लॉ पता नहीं क्या होगा क्या नहीं, मतलब आ जाएंगे अच्छे नंबर, पर FR और SFM में ज़्यादा अच्छा नंबर आने का ज़्यादा चांसेस रहता है। तो बेसिकली यहाँ पर अभी हमें ना पूरा डिस्कस करने से पहले एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ जो मैंने एक्सपीरियंस किए। कई सालों से मैं पढ़ा रहा हूँ, 2016 से मैं पढ़ा रहा हूँ, आज 2023 चल रहा है। सेवन ईयर्स में मैंने क्या एक्सपीरियंस किया है। और आपने अगर बहुत सारे क्रिकेट के फैंस होंगे तो उनको भी ये चीज़ समझ आएगी। अभी जैसे इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ था तो हमने देखा था कि पाकिस्तान मीडिया क्या कह रहे थे कि पाकिस्तान मैच तभी हार गया था जब वो डर गया था, है ना। वो पहले डर डर के खेल रहे थे, उस चक्कर में वो चौके छक्के लगाने की कोशिश भी नहीं करे तो वो पहले ही मैच हार गए, वो डर गए थे इंडिया के आगे, घुटने टेक दिया उन्होंने। हम में से भी बहुत सारे बच्चों का कहीं ना कहीं ये हाल होता है, हम क्या करते हैं पहले ही घुटने टेक देते, हम पहले ही डर जाते, हमारे अंदर बहुत सारी नेगेटिविटी पहले ही आ जाती है कि यार हमारा सिलेबस नहीं हुआ या फिर ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, हम नहीं सकेंगे क्या पता। और हम पहले ही हार जाने की वजह से अल्टीमेटली एग्जाम भी हमारा अच्छा नहीं होता और हम क्लियर भी नहीं कर पाते। तो सबसे पहले ज़रूरी चीज़, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि आपको डर को हटाना पड़ेगा। और डर को हटाने का मेरे हिसाब से तो सिंपल सा यही मेरा कहना है कि आप सिंपल, अगर इसको मैं समझाऊं सिंपल वे में कि कैसे डर को हटाया जाए, आपको बस ये खुद को बोलना है जो होगा होगा देखा जाएगा, मैं कुछ नहीं कर सकता, जो होगा देखा जाएगा, भगवान पे छोड़ दिया, भोले बाबा कृष्णा जी जो भी करेंगे वो अच्छा करेंगे, हम भोले बाबा पे छोड़ देते हैं, वो देख लेंगे जो करना है। हमारी ड्यूटी, हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अभी जो लिमिटेड टाइम्स हमारे पास बचा हुआ है, जो लिमिटेड डेज हमारे हाथ में, हम उसको कैपिटलाइज करें, ज़्यादा से ज़्यादा हम रिवाइज कर लें और स्ट्रेटेजी के लिए हम इस तरीके से रिवाइज कर लें कि हमारा अच्छा नंबर आ जाए यहाँ पर। तो अब मैं फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में यही बात करूंगा आपके साथ, ये डिस्कस करूंगा कि स्ट्रेटेजी के लिए हम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के अंदर किस प्रकार हम रिवीजन करें कि हमारा अच्छा नंबर आ जाए। तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो चार दिन देते हैं रिवीजन को, बहुत सारे बच्चे पाँच दिन भी देते हैं। मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा बहुत अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस में कि आप छः दिन का समय कम से कम दो। क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, ये आप सुन लीजिए। मान लीजिए आप सोचोगे कि नहीं सर हम तो पाँच दिन देते हैं, हम ट्वेंटी सेवन को स्टार्ट करेंगे, कोई बुराई नहीं, आप पाँच दिन दे सकते हो। बट प्रॉब्लम इज डेट कि कल को मान लीजिए अगर आपके पास लैक ऑफ टाइम हो गया, कल को आपने जिस प्रकार सोचा था रिवीजन करना वो आप नहीं कर पा रहे हो। आप बहुत सारी चीज़ें, कितने सारे बच्चे उस टाइम मैसेज करते हैं कि हम भूलने लग रहे हैं, हम हमने पढ़ा तो सब कुछ, अब हमें याद नहीं आ रहा है, अब हमें एक एक चैप्टर को भी टाइम देना पड़ रहा है ज़्यादा से ज़्यादा, और अब हमारे पास टाइम की कमी हो गई है। तो आप सोचिए अगर आप पाँच दिन की जगह छः दिन लेके चलते हो, एक वन डे एडवांस में लेके चलते हो, उससे फ़ायदा क्या होगा कि एक दिन आपके पास एक्स्ट्रा टाइम पड़ा हुआ है। आप एक काम कर लीजिए, जो आपने प्लान किया, मान लीजिए ट्वेंटी सिक्स को मान लीजिए ट्वेंटी सेवन से थर्टी वन तो यूजुअली FR को दोगे, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one आप FR को दोगे। मान लीजिए ट्वेंटी सिक्स को आपने प्लान किया, आप SFM पढ़ोगे या ऑडिट लॉ या जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ोगे आपने प्लान किया, एक काम करो आप ट्वेंटी सिक्स को FR स्टार्ट कर दो और जो आपने ट्वेंटी सिक्स को पढ़ने का प्लान किया था वो स्प्लिट कर दो twenty six, twenty seven, twenty eight में दो दो घंटा। कितना अच्छा होगा अगर आप मान लो सेकंड पेपर SFM है, हम ऐसा भी कर सकते हैं, हम उसको स्प्लिट कर देंगे, या फिर हम बोलेंगे नहीं ऑडिट थ्योरी सब्जेक्ट है, बाद में कम समय लगता है, कम समय रहता है और ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, हम ऑडिट को स्प्लिट कर देते हैं। तो मेरा सजेशन ये है कि पाँच दिन के भरोसे मत रहिए। कल को बाई चांस आपका अगर अच्छे से कवर अप नहीं हुआ और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पहला पेपर अगर वो आपका अच्छा नहीं जाएगा तो आपका मॉरल टूट जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस टूट जाएगा। और वही जब पहला पेपर अच्छा हो जाएगा, पहला पेपर में अच्छा नंबर आ जाएगा अगर आपका, वो एग्रीगेट में भी मदद करेगा और आगे आपको और बूस्टर मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ पहला पेपर अच्छा गया, हम बाकी में भी अच्छे से पढ़ाई करते हैं, मेहनत करते हैं। लेकिन जैसे पहला पेपर खराब जाता है हम टूट जाते हैं, हम हार जाते हैं और हम आगे उतना एफर्ट नहीं दे पाते जितना हमें देना चाहिए। तो इसीलिए मैं हाईली रिकमेंड करूंगा, आप चाहो पाँच दिन के लिए कर सकते हो। मैंने प्लान एक तरह से तो पाँच दिन का बनाया, पर मैंने फिर भी छः दिन में समझ के रखता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे रिस्क नहीं लेंगे और वो छः दिन रखेंगे। और हर दो दो हर दिन दो दो घंटा twenty seven, twenty eight, twenty nine को भी चाहो तो हर दिन दो दो घंटा आपको दूसरा सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हो यहाँ पर। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, और इसीलिए मैंने क्या किया, डे वन यानी ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर को मैंने क्या किया, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में मैंने मैराथन रिवीजन रखा है और सारे बड़े चैप्टर्स मैंने टारगेट किए। सारे बड़े चैप्टर्स में आप देख लो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, जिसमें से ट्वेंटी मार्क्स तो मिनिमम पकड़ के चलिए आएगा, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आता है, एक बार तो ट्वेंटी नाइन मार्क्स का भी आया है, वन वन फाइव से तो ट्वेल्व मार्क्स कहीं नहीं गया। ये ऐसे चैप्टर है जिससे आएंगे। अगर आप बोलोगे सर हम तो पहले छोटे चैप्टर पढ़ लेते हैं, हम तो पहले मिड साइज वाले चैप्टर पढ़ लेते हैं, तो वहां पर पता है क्या है, आपने दस छोटे चैप्टर पढ़ लिए, उसमें से दो चैप्टर से क्वेश्चन दिखा, क्या पता एग्जाम में बाकी से दिखा नहीं, और वो दो से तीन चैप्टर से जो क्वेश्चन दिखा वो भी फोर फोर मार्क्स के दिखे। बताओ आपको क्या मिला आउटपुट? कुछ नहीं मिला।
तो बेहतर है कि वो चैप्टर को हम पहले टारगेट करें जिससे हमें पता आएगा ही क्वेश्चन, और वो भी आठ आठ नंबर के, दस दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, है ना, छः नंबर, आठ नंबर, दस दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो वो क्वेश्चन को हम कैसे छोड़ सकते हैं? अगर वो छोड़ देंगे तो एग्जाम्पशन वगैरह तो गया। तो इसीलिए बड़ा चैप्टर्स पहले टारगेट करेंगे, उसको पहले निपटाएंगे। छोटा चैप्टर्स तो टाइम भी कम लगेगा और बाद में जल्दी जल्दी भी कर सकते हो, पर बड़े चैप्टर्स को टाइम देना पड़ता है। वहाँ पर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स रहते हैं, कैलकुलेशंस रहते हैं, वहाँ थोड़ा ध्यान देके पढ़ना पड़ता है, नहीं तो दिक्कत आ जाती है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, पहले बड़ा चैप्टर्स उठाएंगे और 26 अक्टूबर को आप चाहो तो मैं आपको बता दूंगा, आप ये ये चैप्टर्स खुद से कर लो। आप अगर मैराथन ज्वाइन करोगे तो मेरे साथ मैराथन में आप financial instrument 115, 116, 103, consolidation, Ind AS 102, analysis of financial statement से मुझे लगता है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बड़े क्वेश्चन है, क्या पता वो पूछ लेंगे एग्जाम में। और इंड एस 101 से भी दो तीन बड़े बड़े क्वेश्चन है, क्या पता वो एग्जाम में पूछ लेंगे, क्योंकि अभी तक एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट और इंड एस 101 में आरटीपी वगैरह में तो बहुत सारे क्वेश्चन पहले इन्होंने डाले, बट इन्होंने इतना एग्जाम में टेस्ट नहीं किया। तो यहाँ से हाईली प्रोबेबल है कि यहाँ से वो टेस्ट कर सकते हैं, एक बड़ा क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, 14 मार्क्स या 16 मार्क्स का बड़ा क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, या क्या पता 12 मार्क्स का बड़ा क्वेश्चन पूछ लिया। तो इसीलिए मैंने वही चैप्टर मैराथन में 26 अक्टूबर को टारगेट किया, जहां से मुझे लगता है मिनिमम 60 मार्क्स तो आए गए और 70 मार्क्स तक का वेटेज है। और आपको मैं बता भी देता हूँ, देखो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स पकड़ के चलो 20 नंबर तो आने ही है, तीन क्वेश्चन तो पूछ लेते, इतना बड़ा चैप्टर है, पांच छह चैप्टर का एक चैप्टर है, आता ही हमेशा इससे क्वेश्चन। 115 से मैंने देखा कि एक भी ऐसा एटम नहीं किया जहां पर 12 मार्क्स से कम क्वेश्चन पूछे गए। जहां तक मुझे पता है 12 मार्क्स तो मिनिमम है, 16 मार्क्स का भी क्वेश्चन पूछा गया, एक बार तो 18 मार्क्स का भी क्वेश्चन आया गया। तो ये दोनों चैप्टर ही आपके 40 मार्क्स का वेट दे देता है कहीं ना कहीं। 103 और कंसोलिडेशन से 20 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, हमें पता है, है ना, 20 मार्क्स के आते, ये तीन मिला दे, चार मिला दे, 60 हो गया। 116 से भी 8 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और इवन 102 से भी 6 मार्क्स से 8 नंबर के, 10 नंबर के भी क्वेश्चन पूछने लायक ऐसे क्वेश्चन 102 के अंदर है। ऐसे क्वेश्चन है यहाँ पर कि जहां से ज्यादा नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा एनालिसिस और 101 में भी ऐसे क्वेश्चन है जो 10 मार्क्स, 12 मार्क्स, 16 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो मैं वही चैप्टर को मैराथन में 26 को टारगेट करूंगा, जहां से आपका यही चैप्टर करके आपका एग्जाम्पशन तो यहीं सिक्योर हो जाएगा। तो आप मेरे साथ अगर करोगे तो 26 अक्टूबर को मेरे साथ रिवाइज कर लीजिए और 27 को डे 2 को यही सारे चैप्टर जो आपने मेरे साथ रिवाइज किया आप सेल्फ प्रैक्टिस कर लीजिए। जैसे मैंने 400 क्वेश्चन का पीडीएफ दिया हुआ है, उसके अंदर 200 क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट मार्क कराए हैं, 400 का पीडीएफ है क्वेश्चन और 200 मैंने इंपॉर्टेंट मार्क करा है। तो वो सारे क्वेश्चन भी यूजुअली वहीं से आएंगे। देखो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन वहीं से आने वाले है ना, क्योंकि वही सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, बाकी तो सारे बेकार क्वेश्चन है। पूछ भी लिया तो एक दो तीन चार दो एक दो क्वेश्चन पूछ लेंगे चार चार नंबर के। तो अच्छे अच्छे जितने भी हाईली क्वालिटी क्वेश्चंस जो है वो क्वालिटी क्वेश्चंस मैंने उस पीडीएफ में डाल ही दिए और 200 क्वेश्चंस कितने मैंने इंपॉर्टेंट भी मार्क कर दिए। तो वहां से आप वो प्रैक्टिस कर लोगे। और बेसिकली मैं आपको 26 अक्टूबर को मार्क भी करवा दूंगा कि कौन से कौन से क्वेश्चन आपको करके जाना है।
ऐसे तो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पीडीएफ, और वही चीज़ मैं उस दिन भी मार्क करवा दूंगा और वो मैं हम कर भी लेंगे, कंसेप्ट के साथ साथ हम क्वेश्चन भी कर लेंगे, उस टाइम पे क्वेश्चन भी करेंगे इंपॉर्टेंट जो है, और कंसेप्ट भी डिस्कस कर लेंगे। तो ये आपने 26 को किया और 27 यानी 27 तक ये सभी चैप्टर आपके खत्म हो जाने चाहिए। आप चाहो तो एनालिसिस और इंडस 101 को एक बार चाहो तो होल्ड पे रख सकते हो, अदरवाइज आप सको तो ये दो दिन में ये मेजर चैप्टर आप 26 और 27 को खत्म कर लीजिए। तो दो दिन हमने खत्म कर दिया, दो दिन में आप देखा जाए तो 60 से 70 मार्क्स का हमने दो दिन में कवरेज कर दिया, 60 टू 70 मार्क्स का। उसके बाद डे थ्री में हम क्या करेंगे, अब डे थ्री में हम सारे मिड साइज इंडेक्स उठाएंगे जो कि इंपॉर्टेंट है, जहां से 6 नंबर, 8 नंबर, 4 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे कि इंडेक्स 7 हो गया, कैश फ्लो स्टेटमेंट का एक क्वेश्चन पूछ लिया, क्या पता 8 नंबर का या 10 नंबर का। इंडेक्स 19 में भी कितने सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन यहाँ से भी 8 नंबर के क्वेश्चन पूछने वाले जैसे क्वेश्चन बहुत सारे इंडेक्स 12 में भी है, इंडेक्स 33 में भी है, इवन इंडेक्स 21 में भी ऐसे क्वेश्चन है जहां से 8 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इंडेक्स 41 से भी पूछे जाते हैं, आजकल तो बहुत क्वेश्चन पूछ रहे हैं। इंडेक्स 41 को भी हम इंपॉर्टेंट मानते हैं। फिर इंडेक्स 2, 23, 36, 105 CSR, ये आप डे थ्री में कर लोगे। और मैंने प्लान किया कि 26 अक्टूबर को हम एक मैराथन तो लेंगे मेजर चैप्टर्स का, 70 मार्क्स का कवरेज होगा। और डे थ्री में मैंने प्लान किया कि मैं एक और मैराथन ले लूंगा ये सभी इंडेक्स का। तो आप एदर मेरे साथ कर लो डे थ्री में, या फिर आप खुद से करोगे, ये सारे चैप्टर आप खुद से खत्म करोगे। और डे फोर में फिर आप क्या करो, बाकी जो स्मॉल इंडेक्स है, हमने स्मॉल इंडेक्स का जो मैराथन लिया था 12 इंडेक्स का एक दिन में खत्म किया था 10 घंटे में, तो आप यही मैंने डे फोर में रख दिया। अब ये डे फोर में यहाँ से यूजुअली 4 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 16 से मुझे लगता है इस बार चांसेस वेरी रेयर है, क्योंकि पिछली बार भी पूछा गया था, उससे पिछली बार भी पूछा गया था। तो आप इसको लास्ट में करना है, छोड़ना कुछ नहीं, पर लास्ट में आप इसको कर सकते हैं यहाँ पर, और बाकी तो आपको करके जाना ही है। फिर देखिए अब क्या हुआ, इससे डे फोर तक ही देखा जाए तो आपका सब कुछ खत्म हो गया। डे फाइव में आप क्या करो, आरटीपी एमटीपी के क्वेश्चंस, अगर आपने नई रिसेंट आरटीपी एमटीपी के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वो प्रैक्टिस कर लिया, 101 एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, और भी कुछ कुछ जो बड़े बड़े one one zero one zero three के एक बार फिर से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके गो थ्रू कर लिया। और फिर आप बोलोगे सर एक दिन अगर हमारा बचता है, बहुत अच्छी बात है, अगर आपका एक दिन बचता है ऐसा करने से तो उस दिन आप पूरा का पूरा सारा इंडेक्स को गो थ्रू कर लो, स्टार्टिंग से लेके एंड तक। सोचो कितना कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपका, आपने रिवीजन करके एक दिन बचा दिया है और उस एक दिन में आप पूरा सभी के सभी चैप्टर जो आपने 5 दिनों में रिवाइज किया है उसको समअप करके गो थ्रू कर लिया। और जैसे कि हम क्रक्स नोट्स प्रोवाइड करते हैं उसको देख के गो थ्रू करके पूरा अच्छे से अपना सिक्योर कर लिया। तो इसके साथ एक दिन देने पर आप सोचो बहुत, एक दिन में बहुत कुछ बिगड़ जाता है। एक एक्स्ट्रा डे है ना, जिन बच्चों ने पहले एग्जाम दिया उनको उसकी वैल्यू पता है। एक एक्स्ट्रा डे हमारे लिए कितना मायने रखता है, कितने बार एग्जाम जो वन डे का गैप मिलता है, कभी दो दिन का गैप मिलता है, तो कितना वो आउटपुट निकाल के दे सकता है अगर आप उसको कैपिटलाइज करो तो। तो वन एक्स्ट्रा डे आप अपने पास रख के रखिए, क्योंकि ये तो हमने प्लान किया, स्ट्रेटेजी बनाया, बट क्या पता ये प्लान फेलियर हो जाए आपके लिए। सभी के सभी बच्चे थोड़े ना एज पर प्लान कंप्लीट कर लेंगे, वो बोलेंगे सर हमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता लगा, कहीं पर ज़्यादा टाइम लग गया, आपने जो प्लान दिया पाँच दिनों का वो प्लान हमारा पाँच दिनों में अचीव ही नहीं हुआ। तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक दिन हमने हाथ में रखा है तो वो एक दिन में हम छः दिन में वो अचीव हो जाएगा। क्योंकि आप खुद बताओ, अगर आप टेन डेज़ का प्लान बनाते हो तो टेन डेज़ में वो अचीव हो जाता है क्या हमेशा? नहीं होता है ना। हम जो प्लान बनाते हैं उसका सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट हम अचीव कर पाते हैं और नहीं कर पाते। कैसा ही मैं आपको प्लान दे दूँ, आपका हंड्रेड परसेंट बहुत कम बच्चे होते हैं, रेयर अच्छे बच्चे, बहुत ही ज़्यादा मतलब एक होता है ना, बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट बच्चे होते हैं जो अचीव कर लेते हैं पूरा, अगर वो क्वालिटी रिवीजन दे तो। तो इससे आपका एक बार और आपको वन टाइम और रिवीजन करने का मौका मिल गया। इसलिए मैं तो हाईली रिकमेंड करूंगा कि भाई पाँच दिन नहीं छः दिन का टाइम रखो अपने पास, एक दिन एक्स्ट्रा रखो अपने पास, वो आपको एक और रिवीजन करने में भी मदद कर देगा, और या फिर कहीं पर आपका कुछ बच जाता है तो वहां पर आपका वो कैपिटलाइज हो जाएगा। और बेसिकली जैसे मैंने स्मॉल इंडस मैराथन तो मैंने ले लिया, वहां पर मैंने कंसेप्ट प्लस क्वेश्चन भी कराए थे, क्रक्स नोट्स भी आपको प्रोवाइड किया था, ऑलरेडी यूट्यूब में अपलोडेड है। ये सारे बड़े इंडस का तो इंडस वाइज तो डिटेल्ड रिवीजन है ही, हम उस दिन मैराथन 26 को ये सारे कर लेंगे, और इफ पॉसिबल हम ट्वेंटी को ये वाले चैप्टर्स भी हम रिवाइज कर लेंगे। तो मैं तो अपने एंड से सारे रिवाइज करा दूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी गो थ्रू करवा दूंगा मैराथन के अंदर ही। और ऐसा करने पर कोई आपको रोक ही नहीं सकता कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में आप seventy to seventy five marks, seventy five क्यों, सेवेंटी टू एट्टी मार्क्स आप स्कोर कर लोगे, और कोई बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे तो और ज़्यादा नंबर स्कोर कर लेंगे। आप बताओ, टफ है नहीं है बिल्कुल भी। मेरा क्वेश्चन बैंक जो है और या फिर मेरा जो 400 क्वेश्चंस का पीडीएफ जो है, और क्वेश्चन बैंक में भी मैंने हाईलाइट किया हुआ है कौन से कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कर लो यार वो सब, वहीं से क्वेश्चन आते हैं हमेशा। अभी तक तो वहीं से आए तो आगे भी वहीं से आएंगे, अभी तक वहीं से आए तो आगे भी वहीं से आएंगे। तो वो सारे क्वेश्चन आपने कर लिया, बस बात खत्म, सिंपल सी बात है, आप वो करिए आराम से, है ना। और है ना हो जाएगा, आराम से हो जाएगा आपका। वो जो 400 क्वेश्चन जो मैंने बनाया उसका भी मैंने एक मार्किंग कर रखा हुआ है, एक अगर सिंगल पीडीएफ में भी मैंने लिख रखा हुआ नंबर, अगर वो पीडीएफ फॉलो नहीं करो, क्वेश्चन बैंक फॉलो करो, तो वो नंबरिंग भी मैं दे दूंगा, आप उससे कर सकते हो आराम से। तो यहाँ पर इसके साथ ही आप फाइनेंशियल रिपोर्टिंग आप प्लान यही करिए अपने दिमाग में कि सर ठीक है हम 26 को स्टार्ट करेंगे, 26 से लेकर 31 तक कितना होता है, छः दिन होता है, तो छः दिन हम रखेंगे, और अगर हुआ तो हम हर दिन दो-दो घंटा को दूसरा चैप्टर को दूसरा सब्जेक्ट हम पढ़ सकते हैं तो हम पढ़ लेंगे। छः दिन अपने हाथ रखेंगे, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में कोई रिस्क नहीं लेंगे, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को करेंगे एकदम सिक्योर। तो आप मुझे बता दीजिए फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया कि कैसे क्या करना है, और डरिए मत, देखो आराम से ये सारी चीज़ें हो जाएगी, आराम से हो जाएगी, डरना नहीं है। और ज़्यादा टाइम किस में देना सर, कंसेप्ट को ज़्यादा टाइम दे क्या सर, कंसेप्ट में घुस जाए क्या, नहीं, क्वेश्चन को ज़्यादा टाइम देना। आप ये समझो रिपीटेड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते, आपको जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में वो देखे देखे क्वेश्चन होंगे।
एक आध कोई क्वेश्चन आ गया तो हटाओ ना उसे, बाकी क्वेश्चन तो देखे देखे आएंगे। तो कंसेप्ट का ज्ञान लिया हुआ अब काम नहीं आएगा, जितना लेना था ले लिया, अब आपका काम आएगा कि कंसेप्ट गो थ्रू कर लिया बस, और क्वेश्चन में ध्यान ज़्यादा दे दिया। क्वेश्चंस के साथ साथ जो क्वेश्चन जो रेलेवेंट कंसेप्ट है वो क्वेश्चन के साथ साथ ही कवर हो जाएंगे। तो बेसिकली मेरा कहना ये कि क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे जहां जहां जरूरी है, जहां जरूरी नहीं वहां गो थ्रू करिए क्वेश्चंस को, जहां जरूरी है वहां क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए। जैसे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हो गए, एफ आई में कुछ कुछ बड़े बड़े क्वेश्चंस है, 103 110 में कुछ कुछ बड़े क्वेश्चंस है, इंडस 116 के अंदर जो आपके मॉडिफिकेशन वाले, सेल एंड लीज बैक वाले, ट्रांजिशन अप्रोच वाले जो क्वेश्चन है, उन सबको तो एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए। अभी लिखोगे तभी तो एग्जाम में लिख पाओगे, अभी नहीं लिखोगे तो फिर एग्जाम में कैसे लिख पाओगे। ये सारी चीज़ कर लीजिए। और अगर आप चाहो तो हम एक चीज़ और कर सकते हैं, मेरे दिमाग में है, डे 6 को, यानी एग्जाम से एक दिन पहले मैं एक टेस्ट दे दूंगा आपको, टेस्ट पेपर दे दूंगा हंड्रेड मार्क्स का। हंड्रेड मार्क्स का मैंने एक टेस्ट पेपर दे दिया, आप एग्जाम से एक दिन पहले टेस्ट लिखो, अगर आप अपने रिस्क में लिखो। अगर आपको लगता है नहीं सर हम लिखेंगे कल को कुछ उल्टा सीधा हुआ तो फिर हमारा मॉरल डाउन हो जाएगा, तो मत लिखिए, मत लिखिए, वो आपके ऊपर चॉइस रहेगा, ऑप्शन दे दूंगा। आपको लगता है नहीं मैं अफेक्टेड नहीं होने वाला हूँ, मैं लिखूंगा आराम से और कोई दिक्कत नहीं, वो मुझे मदद ही करेगा, मुझे सीख देगा, मुझे मुझे एक्सपीरियंस देगा आगे एग्जाम में बैठने के लिए कि मैं क्या क्या कर रहा हूँ। मतलब तो मतलब आप देख लो, वो आपके ऊपर है, है ना। अगर आपको लगता है बेनिफिटेड है तो, अदरवाइज अगर लगता है कि नहीं इससे सर नेगेटिविटी आ जाएगी दिमाग में तो मत दो, छोड़ो, आप रिवीजन ही कर रहे हो यहाँ पर आराम से, और करके आप पूरा फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को क्या करोगे, सिक्योर करोगे। तो यहाँ पर ये चीज़ अगर आपको समझ में आती तो अभी हम आगे SFM की हम बात करते हैं, हम SFM की बात करते हैं आगे हम। और अगर आपको समझ में, अगर किसी को लगता है कि नहीं सर हम थोड़ा पहले दे देते हैं, अगर आप बोलोगे तो हम ऐसे भी कर सकते हैं। थर्टी फर्स्ट एक को एग्जाम है, थर्टी फर्स्ट की जगह अगर आप बोलोगे सर आप मैराथन लोगे ट्वेंटी सिक्स को, ट्वेंटी सेवन को टेस्ट ले लो आप। आप बोलोगे हम रात को एक टाइम में आठ बजे बैठेंगे रात को, हम दिन भर तो वो मैराथन के जो चैप्टर्स हैं वो दिन भर हम गो थ्रू कर लेंगे, रात को आठ बजे हम बैठेंगे, रात को नौ बजे बैठ के रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक जो जो मेजर चैप्टर्स है वो मेजर चैप्टर्स का भी हम एक टेस्ट पेपर दे देना, ये मेजर चैप्टर्स का हम टेस्ट दे देंगे ट्वेंटी सेवन को, और फिर हम ट्वेंटी एट को तो ये करेंगे डे थ्री में ये सारे, है ना, और ट्वेंटी एट को फिर आप बोलोगे तो ट्वेंटी नाइन को मैं इससे रिलेटेड एक टेस्ट पेपर बना दूंगा, बना के छोड़ दूंगा मैं पहले बिफोर एंड, और आपको फिर वो अपेयर करना है। किसी को लगता है मैं बाद में करूंगा, बाद में कर लेना, मैं पहले शेयर कर दूंगा, और क्या, मैं Telegram में सीधा शेयर नहीं करूंगा, एक गूगल ड्राइव में डाल दूंगा, आप गूगल ड्राइव में जाना, डाउनलोड करके जब टेस्ट देना दे देना, बस बात खत्म, है ना। तो ये कर लेंगे, ट्वेंटी सेवन को रख देंगे, मेजर इंडेक्स का टेस्ट ट्वेंटी सेवन को एक रख लेंगे और एक ट्वेंटी नाइन को टेस्ट रख लेंगे। अगर किसी को ट्वेंटी नाइन को देना मिड साइज वाले इंडेक्स, वो उस दिन दे देना, नहीं देना थर्टी फर्स्ट को दे देना, आपके ऊपर, आपके ऊपर छोड़ दूंगा मैं, है ना। तो इस प्रकार हम कर लेंगे, उससे हमारा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा, है ना। तो बेसिकली अब ऐसे अगर आप करो, मेरी बात सुनो, तो मुझे लगता है बहुत सारे बच्चे देखना इस बार FR में सेवेंटी प्लस लेके आएंगे, ऐसा मुझे लगता है। और अभी आप क्या करो, अभी आप में से कोई भी बच्चा अगर ये स्मॉल इंडेक्स का मैराथन जो मैंने कराया है, वो अगर नहीं देखा है तो 26 से पहले ही अभी आप ये कर लो। किसी भी एक दिन लगेगा आपको, एक दिन लगेगा, 1.5 की स्पीड में देखोगे तो 6 से 7 घंटा लगेगा। एक बार ये आप रिवाइज करो। मतलब मेरा कहना है कि 26 को जब आप मैराथन ज्वाइन करोगे उससे पहले ही आप ये स्मॉल इंडेक्स वाला एक बार यूट्यूब से जरूर से देख लीजिएगा। बहुत सारे बच्चों ने तो देख भी लिया, बहुत सारे बहुत सारे बच्चों ने तो देख भी लिया है, बाकी जिसने नहीं देखा वो देख लीजिएगा। तो अब यहाँ पर आगे हम बढ़ते हैं और इस बार कोई भी बच्चा 101 और एनालिसिस का एक भी क्वेश्चन छोड़ना मत, एक भी मतलब एनालिसिस के तो सारे क्वेश्चन कर लेना, और इंडेक्स 101 के जो बड़े बड़े क्वेश्चन है, 2 या 3 बड़े क्वेश्चन है, वो छोड़ के मत जाना। वो स्टार भी मार्क किया हुआ मेरा। मुझे लगता है इस बार ये दो चैप्टर में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें से मास्टर क्रिएटर ऐसा फील आ रहा पूछा जा सकता है, और इसमें से इंडेक्स 101 में दो बड़े क्वेश्चन मैंने टेस्ट पेपर में भी क्वेश्चन डाला था, वो भी पूछा जा सकता है, ऐसा मुझे लगता है। तो ये दो चैप्टर आप पहले छोड़ के गए अलग बात है, इस बार छोड़ के मत जाना। इस बार मुझे लगता है इनमें से हाईली चांस है कि एक में से आपको एक क्वेश्चन दिख जाएगा, तो आप पूछे, आप छोड़ेगा मत इसको। तो अब अगर ये चीज़ डन होती है तो अभी हम बात करेंगे SFM के बारे में। हम SFM के बारे में डिस्कस करते हैं अभी हम कि SFM में हमारी स्ट्रेटेजी क्या रहनी चाहिए। तो देखिए SFM के लिए मैंने 3 डेज का प्लान बनाया है, आप चाहो तो 4 डेज का भी प्लान रख सकते हो। मैंने 3 डेज का प्लान बनाया, डेट इज मेरे हिसाब से twenty first October, twenty second October, twenty third October को मैंने प्लान बनाया। ट्वेंटी अक्टूबर को मैंने सोचा कि मैं SFM का मैराथन लूंगा। मैराथन सभी चैप्टर का नहीं लूंगा ऐसा मैंने सोचा है। मैंने सोचा मैं क्या करूंगा, security valuation, corporate valuation, portfolio और फॉरेक्स, ये मैंने सोचा है कि इसको क्वालिटी रिवाइज करवा दूंगा आपको अलॉन्ग विद क्वेश्चंस, है ना। ये मैंने प्लान किया। आप बोलोगे sir derivatives interest rate risk management का मैराथन क्यों नहीं डाल रहे हो उसके अंदर, क्योंकि 5 घंटे का वीडियो मैंने लास्ट टाइम डाला था, वो 5 घंटे का वीडियो में डेरिवेटिव्स और इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट आपका एकदम अच्छे से हो जाएगा, तो उसको हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे। पोर्टफोलियो हमारा 7 घंटे का वीडियो है, हम उसको समअप करेंगे 2 घंटे के अंदर मैराथन में, 2 घंटे के अंदर हम पोर्टफोलियो को समअप करेंगे, इसलिए मैं उसे इंक्लूड कर रहा हूँ। और सिक्योरिटी वैल्यूएशन, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन को भी कम टाइम में हम उसे समअप करेंगे। और अगर आप बोलोगे मर्जर्स, ऐसे तो मैंने 4 घंटे में अभी रिसेंटली करवाया था, जरूरत नहीं, उसको भी हम हटाते हैं, वो भी आपका हो जाएगा, उसमें भी कोई टफ कुछ है नहीं। हम फॉरेक्स को और इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, फॉरेक्स को हम समअप करेंगे। तो बेसिकली मेरा प्लान यहाँ AFM भी हम इंक्लूड कर सकते हैं इसके अंदर। म्यूचुअल फंड जरूरत नहीं, अलग से रिवीजन वीडियो है, छोटा सा चैप्टर है, आप वो रिवीजन वीडियो से कर लोगे, कोई टेंशन वाली बात है नहीं वहाँ पर। और बेसिकली आप SFM में एक और चीज़ आपको मैं बता देता हूँ, SFM के अंदर आरटीपी एमटीपी पास पेपर के जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट रहते हैं, और हमारे क्वेश्चन बैंक में हमेशा रहता था, बट हमने कभी भी यूट्यूब में प्रोवाइड नहीं किया था, अभी भी यूट्यूब में प्रोवाइड नहीं कर रहे हम। हमारा जो एप्लीकेशन है जगाती डिजिटल एजुकेशन, वो कुछ कारण की वजह से, गूगल की कुछ पॉलिसी की वजह से वो ऐप में दिख नहीं रहा। तो हम क्या करेंगे, मैं डिस्क्रिप्शन में और Telegram में आपको लिंक दे दूंगा, Telegram में डाल दूंगा, Telegram में एक लिंक दे दूंगा, एक एपीके फाइल दे दूंगा, उसको डाउनलोड करके आप वो ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके अंदर FR SFM revision folder के अंदर आपको आरटीपी एमटीपी पास पेपर के सभी चैप्टर्स के, SFM के सभी चैप्टर्स के आपको क्वेश्चंस और उसके वीडियो मिल जाएंगे। आप वो गो थ्रू कर लीजिएगा। क्वेश्चन बैंक तो हमारा Telegram में ऑलरेडी अपलोडेड है। तो चलिए अभी हम ये प्लान करते हैं कि ट्वेंटी अक्टूबर को, पहले मैंने ये बताया कि ट्वेंटी अक्टूबर को हम क्या करेंगे, ट्वेंटी अक्टूबर को मैराथन में security valuation, corporate valuation, portfolio और फॉरेक्स, ये हम कर लेंगे ट्वेंटी अक्टूबर को, ये हम कर लेंगे और आईएफएम भी ले लेंगे। तो इसमें छोड़ा है कि हमने मर्जर, मैंने छोड़ा है मर्जर तो इन दिनों चार घंटे में कराया था, है ना। और डेरिवेटिव्स आईआरआरएम मैंने कहा था दोनों मिला के पाँच घंटे में हो जाएगा, डेरिवेटिव्स आईआरआरएम दोनों मिला के पाँच घंटे में हो जाएगा आपका। ये सारा आपका हो ही रहा है यहाँ पर, तो इससे दिक्कत नहीं है। बच्चा फॉरेक्स हम फटाफट समअप कर लेंगे, सिक्योरिटी वैल्यूएशन कर ही रहे हैं, पोर्टफोलियो हम समअप कर ही रहे हैं, आईएफएम कर ही रहे हैं, म्यूचुअल फंड भी दो ढाई घंटे का रिवीजन वीडियो डाला हुआ है, उससे समअप हो जाएगा। सो बेसिकली ये कर देंगे। और अगर मुझे लगा तो एक चैप्टर में और भी इसमें इंक्लूड कर दूंगा, मैराथन वाले दिन एक और चैप्टर में इसमें इंक्लूड कर दूंगा। चलिए तो फिर यहाँ पर अब हम बात करेंगे कि day one, day two, day three में आपको क्या पढ़ना है। डे वन में आप एक काम कीजिएगा, forex, derivatives, interest rate risk management आप रिवाइज करोगे और इसमें currency future and currency options भी कवर करना, हम अलग से चैप्टर में पढ़ाते हैं बट वो फॉरेक्स और डेरिवेटिव्स का हिस्सा है, तो ये आपको ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को करना है। डे टू में ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर को आपने security valuation, corporate valuation, merger, mutual fund ये सब रिवाइज कर लिया और इफ पॉसिबल आईएफएम भी आप डे टू में डाल देना या डे वन डे टू में जब आप डालो आईएफएम, अगर आपको टाइम बचे तो डे वन में ही डाल सकते हो आप यहाँ पर। फिर डे थ्री में आप क्या करो, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट आपने रिवाइज किया और मैराथन में तो आपका हो ही जाएगा, तो आपने वो रिवाइज करके आपने थ्योरी चैप्टर जो है, जो थ्योरी चैप्टर है, जैसे कि इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या है, securitization, risk management, startup finance, ये तीन चैप्टर इंपॉर्टेंट है, ये तीन चैप्टर आप अच्छे से कर लोगे यहाँ पर। इसके अलावा आपका जो फाइनेंशियल पॉलिसी एंड कॉर्पोरेट जो आपका स्ट्रेटेजी है वो फाइनेंशियल पॉलिसी वाला चैप्टर भी आप कर लीजिएगा। बाकी आप बोलोगे सर हर चैप्टर में तो थ्योरी है, तो देखिए थोड़ा तो रिस्क लेना पड़ेगा चार नंबर का। अब सारे चैप्टर का थ्योरी करने जाएंगे तो हम पागल हो जाएंगे, फिर हमारे पास प्रैक्टिकल के लिए समय नहीं बचेगा। हाँ किसी ने कर लिया तो अच्छी बात है, वो उसे रिवाइज कर ले, किसी ने नहीं किया तो नए से आप सोचो कि हर चैप्टर का थ्योरी करें, वो मतलब भी नहीं है और जरूरत भी नहीं, क्योंकि securitization, startup finance, risk management ये सबसे थ्योरी आते ही ऐसे, तो आपका मैनेज हो जाएगा आराम से। चार नंबर का हम रिस्क ले सकते हैं, है ना, क्योंकि बाकी प्रैक्टिकल में हम स्कोर करेंगे तो हम चार नंबर का रिस्क ले सकते हैं यहाँ पर। तो बेसिकली इस प्रकार से तीन दिन में आप खत्म करोगे। आपको लगता है तीन दिन में खत्म नहीं होगा, आप एक दिन और ऐड ऑन कर दीजिए, ट्वेंटी फोर भी आप ऐड ऑन कर दीजिए अगर आपको लगता है हम कर सकते हैं। अगर और बाकी ऑडिट लो बोलोगे सर ऑडिट लो कैसे पढ़े, फिर अभी पढ़ लो ऑडिट लो जितना भी तीन चार दिनों में जो पढ़ना है, और बाकी स्प्लिट कर दो हर दिन में।
हर दिन यानी टिल एग्जाम तक आप हर दिन दो दो घंटा स्प्लिट कर दो ऑडिट लॉ को, तो ऐसे स्प्लिट करके आप पढ़ सकते हो हर दिन दो दो घंटा, है ना। तो इस प्रकार स्प्लिट करके आप पढ़ लीजिएगा। सो SFM में बेसिकली मुझे बता दीजिए मैराथन के बारे में जो मैंने चैप्टर का डिस्कशन किया है, क्या वो वाइबल लग रहा है आपको? और आप बोलोगे कि सर और चैप्टर इंक्लूड कर दीजिए, मैं कर दूंगा। फिर मैं थोड़े से कम क्वेश्चन में फोकस करूंगा, कंसेप्ट तो सारे डिस्कस फिर भी कर लेंगे, थोड़े से कंसेप्ट कम क्वेश्चन में फोकस करेंगे, थोड़ा जल्दी जल्दी कराएंगे फिर, क्योंकि टाइम तो मैराथन दस घंटे का ही होगा, उससे ज़्यादा तो हम कैसे करेंगे फिर, ज़्यादा से ज़्यादा बारह घंटा बैठ जाएंगे, उससे ज़्यादा तो हम कुछ कर नहीं सकते। हाँ जी, क्रक्स नोट्स में बनाने की कोशिश करूंगा अभी मैं, है ना, SFM के लिए भी बनाने की कोशिश करूंगा मैं क्रक्स नोट्स। तो अगर आपको वीडियो अभी सेशन हमारा पसंद आया तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा और मुझे बताइए कि क्या समझ में आ गया, और इस तरीके से करो, खुद पे भरोसा रखो, आप देखना FR और SFM दोनों में सेवेंटी प्लस आ जाएगा। SFM में एक और छोटी सी बात आपको मैं बताना चाहता हूँ, SFM के अंदर आप प्रैक्टिस ज़रूर से कीजिएगा, खासकर जो हमारा क्वेश्चन बैंक है और जिसमें हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का जो लिस्ट दिया हुआ है वो आप छोड़ के मत जाएगा कोई। आप बोलो सर कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो क्वेश्चन है ना हमसे मतलब नहीं हो रहे, आप उसे याद कर लो अगर नहीं हो रहा है तो, बट होंगे सारे, है ना, अगर नहीं भी हो रहे तो आप उसे याद कर लो। जस्ट एग्जाम पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखते हुए आप ऐसे कर लो कि एग्जाम में आपसे वो हो जाए, एग्जाम में आपसे वो हो जाए, तो उस प्रकार से अभी आपको करना है। अभी आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, अभी आपको एग्जाम ओरिएंटेड, क्योंकि अब दस बारह दिन बाद एग्जाम है, पंद्रह दस बारह दिन बाद एग्जाम है। अभी आप जो भी देखोगे, पढ़ोगे, एग्जाम ओरिएंटेड कहीं के रट्टा मारोगे, वो एग्जाम तक याद रहेगा आपको कि हाँ यहाँ पर ऐसे हमने देखा था, यहाँ पर इस तरीके से किया जाता, वो याद रहेगा। तो टेंशन की कोई बात नहीं, आप उस तरीके से पढ़ाई कीजिए, हो जाएगा आपका आराम से। एक जन बोल रहा सर SFM एटीन को ले लो, नहीं एटीन को नहीं लेंगे हम, ट्वेंटी को ही प्लान किया, ट्वेंटी को लेंगे, ठीक है, ट्वेंटी को लेंगे। और फॉरेक्स बोल रहे बच्चा आराम से करवाना, आराम से करना है तो है ना, पाँच घंटे ने छः घंटे में लाइव लेके करा ही था, वो कर लो आराम से, वहाँ पर आराम से हो जाएगा। अभी कहाँ समय आराम से करने का, ना आपके पास आराम करने का समय, ना अभी हमारे पास आराम करने का समय, तो कोई भी चीज़ आराम से तो होगी नहीं। बॉन्ड करा दीजिए तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन में तो नेहा जी बॉन्ड हो गई, टेंशन की कोई बात नहीं है। सर इसकी पीडीएफ शेयर कर दो, जी हाँ मैं Telegram में शेयर कर दूंगा मैं। ऑडिट का बताओ सर कुछ, अमित जी बोल रहे ऑडिट का बताओ। तो ऑडिट में तो मेरा अगर ओपिनियन तो ये कि स्टैंडर्ड का अगर आपको नॉलेज है तो आप तो कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। मैंने 61 स्कोर किया था जस्ट बिकॉज मेरा स्टैंडर्ड्स में अच्छे ग्रिप थे, मेरे प्रोफेशनल एथिक्स और स्टैंडर्ड्स में मेरा अच्छा ग्रिप था, उससे मुझे क्या मदद मिली, बाकी चैप्टर्स भी जब मैं पढ़ रहा था ऑडिट ऑफ बैंक्स वगैरह वगैरह, है ना, तो वहाँ पर भी मुझे मदद मिली कि मैं उसका रेफरेंस से आंसर कर पा रहा था। और दूसरी चीज़ मैंने अपने समरी नोट्स बनाए थे, समरी नोट्स यानी पॉइंट वाइज मैंने नोट्स बनाए थे, क्वेश्चन फ्रेम कर दिया मैंने, है ना, हर टॉपिक का चार चार पॉइंट का मैंने वैसे नोट्स बना के मैंने निमोनिक्स बना के याद कर लिया था बहुत सारी चीज़ें। और मेरा थ्योरी वीक हुआ करता था, पर फिर भी मैंने सिक्सटी वन स्कोर किया था उस टाइम जब ऑडिट का पेपर इतना कुछ खास गया भी नहीं था बाकियों का, और मैंने एग्जाम्पशन स्कोर किया था।
तो ऑडिट आप है ना थोड़ा बहुत वहाँ रट्टा भी लगाना पड़ता है, समझना भी जरूरी है, कहीं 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 के रट्टा भी लगाना होता है आपको ऑडिट के मामले में। चलिए, तो आई थिंक FR और SFM में मैंने आपको समझा दिया अच्छे से कैसे क्या करना है। आप इसी तरीके से करिए और हमारे रिवीजन वीडियोस देखिए, आपको आराम से आपका कवर हो जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। इसके अलावा सर फेट ऑफ फॉरवर्ड थोड़ा आराम से करवा देना, फेट ऑफ फॉरवर्ड अच्छे से करवा दो, करवाया हुआ तो है ही ऑलरेडी यूट्यूब में, वहाँ उस दिन तो आराम से तो कुछ होगा नहीं। फेट ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का ऑलरेडी वीडियो डाला हुआ है यूट्यूब में, specifically fate of forward contract का मैंने वीडियो डाला था यूट्यूब में। सर क्वेश्चन मैक्सिमम करो मैराथन में, ठीक है, क्वेश्चन तो हम करेंगे, हम क्वेश्चन तो करेंगे, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट डिस्कस करके क्वेश्चन में आपको मैराथन में ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करने की हम कोशिश करेंगे, क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करने की करेंगे, बट फटाफट करेंगे, ये आपको बता देता हूँ मैं। ऐसा नहीं कि मैं आराम से कराऊंगा, आराम से कराने से इतने सारे चैप्टर थोड़े ना होंगे एक दिन में, है ना, वो करेंगे हम अच्छे से। तो आप बस अभी डरो मत, ठीक है, एक बात का बस ध्यान रख लो, डरो मत, फियर को दिमाग से हटा दो, डरोगे तो पहले फेल हो जाओगे। जैसे पाकिस्तान डर के पहले हार गया था, आप डरोगे तो पहले फेल हो जाओगे। डरना बंद कर दो आप, डरना मत, आप बस अपने पे बिलीव रखो, कॉन्फिडेंट रहो आप कि आप कर सकते हो, इतना दिन मेहनत किया आगे भी कर सकते हो आप, बस कॉन्फिडेंट होकर एग्जाम दो एकदम अच्छा, और एग्जाम अच्छा करो, होगा। एग्जाम में ये समझो जो पेपर आएगा ना वो जाना पहचाना पेपर ही होगा, आपको साइंस केमिस्ट्री फिजिक्स नहीं पूछेंगे, वो जाना पहचाना पेपर होगा, आपने पढ़ा है तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में जाना पहचाना क्वेश्चन ही आएगा, SFM में भी जाना पहचाना क्वेश्चन ही आएगा और वो आप कर पाओगे। बस ये बिलीव अपने अंदर रखो, आप कर पाओगे। इतने सारे बच्चे सीए बने हैं तो आप क्यों नहीं बनोगे? मैं सीए बनाऊँ तो आप क्यों नहीं बनोगे? मैं मेरी अगर अपनी हालत बताऊँ तो मेरे टाइम में तो मेरे जितने फ्रेंड्स कलीग्स थे वो तो सोचते थे तो ज़िंदगी में सीए नहीं बनेगा। मुझे तो एक दो लोगों ने डायलॉग भी मार दिया था, यार तू तो कभी लगता नहीं तू कभी सीए बनेगा। वो जब मैं सीए बना तो वो भी शौक थे कि यार सीए कैसे बन गए। तो आप समझ लो, आप, आप अगर खुद को कम समझ रहे हो ना तो आपकी सबसे बड़ी गलती है। यूजुअली वही उखाड़ते हैं ज़िंदगी में जो खुद को कम समझते हैं, या फिर लोग जिसको कम समझते हैं वो उखाड़ते हैं ज़िंदगी में। तो अच्छी बात है अगर आप खुद को कम समझ रहे हो तो आप मेहनत करो, आप ज़्यादा उखाड़ोगे, कुछ बड़ा उखाड़ोगे, है ना। ओवर कॉन्फिडेंट तो बुरा होता है। तो आप ये समझो कि आप बेस्ट हो, और मैं भी आप जैसे ही हूँ, मैं सच बता रहा हूँ, मेरा कोई रैंक वगैरह कुछ नहीं है, कभी नहीं है, मैंने तो सोचा ही नहीं आएगा कहाँ से, मैंने तो कभी रैंक के बारे में सोचा ही नहीं, मैं तो हमेशा इतना पास हो जाऊँ बस, यही है मेरा, मेरी ख्वाहिश ही इतनी थी हमेशा से कि पास हो जाऊँ, सीए बन जाऊँ, बट फिर भी अच्छे नंबर आए मेरे, है ना। तो आप क्या टेंशन है, हम, हम सीए बनेंगे बस। आप मेरे कैटेगरी को, बहुत सारे बच्चे भी यहाँ पर जो मेरे साथ बैठे हो मेरी बिरादरी के, मैं मानता हूँ एवरेज स्टूडेंट है मेरे जैसे, जैसे मैं एवरेज स्टूडेंट था, आप भी मेरे जैसे एवरेज स्टूडेंट हो, और मैं सीए बन सकता हूँ तो मेरे सारे मेरे जैसे एवरेज स्टूडेंट आप भी सीए बन सकते हो। और मेरा पढ़ाने का स्टाइल भी इसलिए वैसे रहता है, मैं जब पढ़ाता हूँ तो मैं ये मान के चलता हूँ कि क्योंकि मैं जब फाइनल पढ़ता था मुझे इंटर वगैरह कुछ ध्यान में नहीं था और मैं वैसे पढ़ता था, और इसलिए मैं पढ़ाता भी जब आप लोगों को तो ये सोच के पढ़ाता हूँ कि आपको कुछ भी नहीं आता होगा। तो इसीलिए आप है ना खुद को मतलब ये समझो कि आप कर पाओगे, ये मत सोचो कि मैं वीक स्टूडेंट हूँ, मैं एवरेज हूँ, ऐसा नहीं है। आप मेहनत करो, आप कर पाओगे, डेफिनेटली कर पाओगे, खुद पे भरोसा रखो बस।
ठीक है, खुद पे भरोसा रखो और भोले बाबा पे, सही कहा, भोले बाबा पे भरोसा रखो। आखिरी जी ने बिल्कुल सही कहा। तो हम खुद पे और भोले बाबा पे विश्वास रखेंगे और रोज उनसे प्रार्थना करेंगे कि भगवान हमारा अच्छा करना, बस इतना करेंगे काफ़ी है, मोर देन इनफ है। मनीषा जी देखो क्या कह रही है, सर डिप्रेशन हो रहा है। इस बात का डिप्रेशन, कोई आपकी जान थोड़े ना ले रहा है कि एग्जाम ही तो है, डिप्रेशन होने का तो कोई सेंस ही नहीं बनता है। एक छोटा सा एग्जाम है, डिप्रेशन आप तब जाओ जब आपको लगे कि ये यमराज आ रहे हैं आपकी एकदम प्राण निकालने के लिए, तब आप डिप्रेशन में जाना। आप या फिर जा रहे हो, आप में पहुंच गए वहां पर, है ना, मतलब क्या बोलते हैं कि इसराइल पहुंच गए पैलेस्टीन से लड़ने, उन लोग डिप्रेशन में फिर भी जाए तो समझ में आता है कि यार उनकी जान पे बनी है अभी। आप किस बात की आप ये सब टेंशन ले रहे हो कि एग्जाम को लेके? कोई डिप्रेशन वगैरह नहीं करना है अभी। भगवान पे विश्वास रखना है, भगवान का नाम लेना है, भोले बाबा का नाम लेना है और मेहनत करना है बस अभी। और ये सोचना है कि पेपर जाना पहचाना आएगा और हम करेंगे, पेपर जाना पहचाना ही होगा और हम उखाड़ के आएंगे बस, है ना। और जो जो हमें वीक समझते हैं ना, जो जो हमें एवरेज समझते थे, उनको जवाब देंगे, उनको बताएंगे कि देखो हम भी सीए बन सकते हैं। और सीए बनने के बाद आपसे ज़्यादा उखाड़ेंगे, आपसे ज़्यादा पैकेज भी लेके दिखाएंगे, टेंशन नहीं है। सीए बन जाओ, उसके बाद क्या करना, पूरा इंडेक्स का ना रिवीजन वीडियोस वगैरह देख लेना अच्छे से, डिटेल्ड वाला पूरा इंडेक्स में एकदम कंसेप्ट ज्ञान ले लेना एकदम अच्छे से, वैल्यूएशन SFM का सीख लेना। देखो कितना बड़ा बड़ा पैकेज देता है आपको बड़ी बड़ी कंपनी, टेंशन की कोई बात ही नहीं है। आईसीआई प्राण नहीं लेगी, टेंशन ना लो, ऐसे बेमतलब की बात करते हो, है ना। जवाब देना वही, सर आपकी बात से कॉन्फिडेंस आ जाता है। आना ही है कॉन्फिडेंस, मतलब मैं सोचता हूँ कि मतलब कॉन्फिडेंट अगर आप हो गए तो आप तो सीए बन ही गए, एकदम मैं इतनी सी बात समझता हूँ। जो बंदा कॉन्फिडेंट हो गया वो सीए बन ही गया, वो मेहनत करेगा वो सीए बन जाएगा। ये डर ही कहीं ना कहीं हमें रोक देता है सीए बनने से, ये डर ही सबसे खराब चीज़ है। बस ये डर को निकाल दो अपने दिमाग से। आधी जंग आप तभी जीत जाओगे जब आप डर को निकाल दोगे। आप आप देख लेना, और आप देख भी लो, आपने पहले भी एग्जाम दिया है, पढ़ा है, आप डर के टाइम पे पढ़ नहीं पाते, डर के टाइम में आप एग्जाम में नहीं लिख पाते ढंग से। वही अगर आपके पास डर नहीं होगा आपके अंदर तो आप बिंदास बहुत अच्छा पेपर ले। होता है ना कितने बार एग्जाम में हमसे कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, पर जब घर आते हैं, घर आके वो क्वेश्चन ईजिली सॉल्व हो जाता है। अब बोलो सर ऐसा कैसे, एग्जाम में नहीं हुआ अभी घर पे सॉल्व हो गया? क्योंकि एग्जाम में आप डर डर के साथ बैठे हुए थे, वो डर सॉल्व नहीं करके दे रहा था, घर में बिना डर के सॉल्व करो सॉल्व हो गया आपका। ये डिफरेंस होता है, ये डर बड़ी खतरनाक चीज़ है, आपको धीरे धीरे समझ में आएगा डर कितनी खतरनाक चीज़ है। इसलिए फियर को जितना जल्दी हो सके निकाल दो अपने दिमाग से, निकाल दो, क्योंकि वो आपके कंट्रोल में नहीं है। जिस चीज़ का आपको फियर है वो चीज़ आपके कंट्रोल में नहीं। फियर किस बात का, फेल होने का ना, आपके कंट्रोल में नहीं है, तो उसको फियर को हटाओ और पढ़ाई करो अच्छे से, मेहनत करो। चलो तो आई थिंक अभी हम अब मिलते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी को मिलते हैं मैराथन SFM में, और तब तक के लिए मैं विदा लेता हूँ और आप सभी अच्छे से मेहनत करके पढ़ाई करो। चलो thank you so much everyone, ठीक है।
अरे डरो मत, ऑडिट पेंडिंग है तो भी क्यों डरना है, मेहनत करो ना, पढ़ लो भी एग्जाम ओरिएंटेड फटाफट से, कुछ कुछ टीचर्स के रिवीजन वीडियोस देख लो, फटाफट कर लो ना एग्जाम ओरिएंटेड, कुछ तो लिख के आओगे, मिल जाएंगे चालीस पचास नंबर, हो जाएगा। F R S F M में उखाड़ दो, ऑडिट लॉ में आ जाएंगे चालीस नंबर तो कम से कम आ ही जाएंगे। पॉजिटिव रहो ना, हो जाएगा आराम से, टेंशन मत लो आप, है ना। बस ये सोचो ठीक है अब दो दिन में हम उखाड़ देंगे ऑडिट, खत्म करो एकदम फटाफट, तेजी से पढ़ाई करो, हो जाएगा, टेंशन मत लो इतना ज़्यादा। SFM का भी टेस्ट ही, चलो ठीक है, SFM का टेस्ट बताओ ट्वेंटी फोर को लोगे ट्वेंटी फोर को दे देंगे, twenty one twenty two twenty three को रिवाइज कर लो, ट्वेंटी फोर को बोलोगे टेस्ट दे देंगे ट्वेंटी फोर को SFM का भी। लेकिन FR का जैसे हमने प्लान किया ट्वेंटी सिक्स को मैराथन लेके ट्वेंटी सेवन को रात को टेस्ट दे दो, ठीक है। चलो बाय बाय एवरीवन, ठीक है।